दोस्तों, tata power की बात करें तो इस स्टॉक ने लोगों को कोरोना काल में तो मालामाल कर दिया था। 28 का स्टॉक 300 तक पहुंच गया था, बहुत ही कम समय ज़बरदस्त रिटर्न। लेकिन उसके बाद कम से कम डेढ़ साल तक स्टॉक एक ही जगह पे ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा और वो भी 200 के आसपास। बहुत ज़्यादा लोग परेशान होते हैं, लेकिन अब स्टॉक ने पहली बार 300 को क्रॉस करके एक शानदार तेजी की शुरुआत की है। क्या इस बार स्टॉक ये जो तेजी का माहौल बना है, क्या 1000 का टारगेट दिखा सकता है? समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। tata power जो आने वाले इसमें बहुत ज़बरदस्त निवेश करने जा रही है अपने ग्रीन एनर्जी के प्रोजेक्ट को लेकर, साथ में ईवी चार्जिंग के लिए बहुत बड़ा विजन तैयार कर लिया है। कंपनी लगातार ईवी चार्जिंग स्टैब्लिश कर रही है और इनका जो पुराना बिजनेस है परंपरागत ऊर्जा का, वो तो तेज़ी से काम कर ही रहा, वहाँ पे इनको काफ़ी अच्छा रिवेन्यू भी मिल रहा है। तो क्या टाटा ग्रुप के इस स्टॉक में दाव लगाना चाहिए? क्योंकि ये एक तरह से देखें तो इसका जो फ्यूचर है वो बहुत ज़्यादा ब्राइट दिख रहा है। कंपनी फॉसिल्स और नॉन फॉसिल फ्यूल्स दोनों में ही काम करती है, तो क्या करना चाहिए हमें? लेकिन फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले अगर हम tata power के कारोबार की बात करें, स्टॉक की शुरुआत हुई फ्राइडे को 337 पर पॉजिटिव शुरुआत हुई, क्योंकि क्लोजिंग थी 335 के आसपास गुरुवार को। इंट्राडे में 338 का हाई भी बना, स्टॉक काफ़ी अच्छा दौड़ा, लेकिन जो लो है वो 331 का, यानी ऊपर के लेवल से बिल्कुल प्रॉफिट बुकिंग आने लगी और क्लोजिंग 333 पर रही, जहाँ पे 0.66% की गिरावट देखने को मिलती है। तो पिछले दिनों स्टॉक काफ़ी ज़्यादा दौड़ चुका है, ऐसे में यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हावी हो रही है। वॉल्यूम लगभग एक जैसा है, पिछले एक महीने पहले इसका 3 करोड़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले भी 3 करोड़ का वॉल्यूम हुआ था और गुरुवार को 2 करोड़ का वॉल्यूम हुआ था और फ्राइडे को भी 2 करोड़ का वॉल्यूम था। लगभग एक जैसे वॉल्यूम में काम का जो रहा है। उसकी परफॉर्मेंस अगर आप देखें, 11 दिसंबर को स्टॉक 333 के आसपास जहाँ पे 3.1% की शानदार तेजी बनी, लेकिन 12 दिसंबर को स्टॉक आ गया 330 के आसपास 0.9% की गिरावट के साथ में। फिर 13 दिसंबर की बात करें, स्टॉक फिर से 338 पर पहुंच गया 2.2% की शानदार तेजी के साथ में। और आप देख सकते हो कि 14 दिसंबर की बात करें, क्लोजिंग 335 पर ही जहाँ पे 0.8% की गिरावट हुई और 15 दिसंबर की बात करें, क्लोजिंग 333 के आसपास जहाँ पे 0.7% की गिरावट हुई। तो कुल मिला के देख सकते हो कि अभी स्टॉक बड़ी तेजी के बाद थोड़ा सा आगे बढ़ने के लिए तैयार हो रहा है। जल्दी यहाँ पे शानदार तेजी की संभावना फिर बनेगी। और आप देख सकते हो कि अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर तो ये सही मौका है खरीदारी का, क्योंकि बाजार अब पूरी तरह से बुल के हाथ में आ चुका है और जिस तरह से एफ आई बाजार में भयंकर खरीदारी शुरू कर चुके, पिछले कई महीनों के बाद रिकॉर्ड तोड़ खरीदारी एफ आई ने की है फ्राइडे के दिन बाजार में, और ये बहुत बड़ा शुभ संकेत है। ये इशारा कर रहा है कि आने वाले समय बाजार में बहुत लंबी तेजी आ सकती है। अब यहाँ पे इसकी परफॉर्मेंस अगर आप देखें तो पिछले 5 साल में इसने 319% का शानदार रिटर्न दिया है। 2 ईयर के हिसाब से इसने 45% की तेजी बताई है, 1 ईयर की बात करें इसने 49% की तेजी बताई है और 6 मंथ के हिसाब से देखें तो 48% की तेजी है। यानी आप 2 साल के हिसाब से देखें, एक साल के छः साल के हिसाब से रिटर्न लगभग एक जैसा ही आपको दिखाई देगा, पचास प्रतिशत के आसपास। लेकिन थ्री मंथ के हिसाब से स्टॉक ट्वेंटी फाइव परसेंट दौड़ा है, वन मंथ के हिसाब से ट्वेंटी नाइन परसेंट की शानदार तेजी बनी है, वन वीक के हिसाब से टू परसेंट की तेजी है। तो अब स्टॉक ने बिल्कुल दौड़ना शुरू कर दिया है। वैसे थ्री हंड्रेड थर्टी वन की रेंज थी इसकी फ्राइडे के दिन लो की, और हाई था three hundred thirty eight. Fifty two week का लो देखें तो वन हंड्रेड एटी टू का है, लेकिन जो हाई है वो थ्री हंड्रेड फोर्टी वन का है, जो रिसेंटली इसने बनाया। ऑल टाइम लो रेंज इसकी फोर पॉइंट टू सेवन की है और जो हाई है वो थ्री हंड्रेड फोर्टी वन की है, जो बिल्कुल बनी अभी, तो बिल्कुल एक नई हाई पे है। और अब यहाँ पे नया म्यूचुअल फंड का शेयर होल्डिंग पैटर्न भी हमारे सामने होगा नवंबर का। तो यहाँ पे देख सकते हो कि Nippon India large cap fund growth ने यहाँ पे eighteen thousand seventy one crore का ज़बरदस्त निवेश किया है। कोटक इक्विटी आर्बिट्रेज फंड ग्रोथ ने यहाँ पे thirty one thousand four hundred fifty two crore का शानदार निवेश किया है। इसके अलावा Axis mid cap fund growth ने twenty three thousand five hundred forty nine crore का नया इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। H D F C arbitrage fund wholesale plan growth ने एट थाउजेंड एटीन करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। Nippon India multi cap fund ने twenty two thousand six hundred ninety five crore का इन्वेस्टमेंट किया है। और Bandhu life multi cap fund regular ने चौबीस सौ साठ करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। एस बी आर्बिट्रेज अपॉर्चुनिटीज़ ने यहाँ पे twenty three thousand seven hundred seventy four crore का निवेश किया है। निप्पॉन इंडिया आर्बिट्रेज फंड ने eleven thousand nine hundred forty five crore का इन्वेस्टमेंट किया है। Nippon India power and infra fund ने three thousand thirty five crore का इन्वेस्टमेंट किया है। इसके अलावा Nippon India balance advantage fund ने seven thousand one hundred ninety three crore का इन्वेस्टमेंट किया है। इन्वेस्को कॉन्ट्रा फंड ने यहाँ पे ट्वेल्व थाउजेंड करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। इसके अलावा देखें तो Mahindra Bandhu life large and mid cap ने पंद्रह सौ करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। टाटा बैलेंस एडवांटेज फंड ने seven thousand nine hundred eight crore का इन्वेस्टमेंट किया है। इसके अलावा इन्वेस्को आर्बिट्रेज फंड ने ten thousand two hundred thirty one crore का इन्वेस्टमेंट किया है। ICICI Prudential Nifty next fifty index ने three thousand two hundred eighty eight crore का इन्वेस्टमेंट किया है। इसके अलावा आप देख सकते हो कि छोटे छोटे से इन्वेस्टमेंट भी बहुत ज़्यादा है। एल I C की तरफ से भी यहाँ पे नाइन्टी थ्री करोड़ का इन्वेस्टमेंट हुआ है और डी एस पी आर्बिट्रेज ने सत्ताईस सौ करोड़ का इन्वेस्टमेंट। ओवरऑल देखें तो काफ़ी अच्छा निवेश हुआ है। अब यहाँ पे जो सबसे अच्छी गुड न्यूज़ है कि जो हमारा इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन है वो ऑल टाइम हाई पे पहुँच चुका है। अब आप देख सकते हो कि तेज़ी से यहाँ पे वृद्धि हो रही है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन में 8.9 परसेंट की शानदार वृद्धि देखने को मिली है, जो इसने 243 मेगावाट की एक नई पिक डिमांड हासिल की है। वैसे 136 मेगावाट के आसपास की इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन की कैपेसिटी 2014 में जो बढ़ के 243 मेगावाट तक पहुंच गई 2023 में। बहुत ज़बरदस्त तरीके से इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन बढ़ रहा है और ये आप समझ सकते हो कि जिस तरह से कारोबारी गतिविधियाँ तेज़ी से बढ़ रही है, इंडिया की इकोनॉमिक ग्रोथ पटरी पे आ चुकी है, इंडिया विश्व की पाँचवीं सबसे बड़ी अर्थशक्ति बनी है, आने वाले समय ये नंबर तीन पे जाने वाली है। तो ऐसे में पावर सेक्टर का सबसे बड़ा योगदान होगा, उसके बगैर कोई देश में आर्थिक शक्ति बन नहीं सकती और कोई देश आगे नहीं बढ़ सकता। ऐसे में ये तो दोनों ही सेक्टर में काम करते हैं, फॉसिल फ्यूल्स और नॉन फॉसिल फ्यूल्स में इसका फ़ायदा सीधा इसको मिलेगा और इसमें बहुत ज़बरदस्त रिटर्न देखने को मिल सकता है और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए काफ़ी अच्छा मौका है। इसके अलावा हमारी सरकार की तरफ से भी जो बड़ा अनाउंसमेंट किया गया है कि इंडिया जो आने वाले समय में अपनी इकोनॉमिक ग्रोथ है वो नाइन से टेन परसेंट पा सकता है पावर सेक्टर के माध्यम से, क्योंकि पावर सेक्टर ही इस पूरे के पूरे एक तरह से तो एक ग्रोथ का पहिया है जिसके दम पे हम आगे बढ़ सकते हैं। तो हमारे पावर मिनिस्टर की तरफ से जो बयान निकल कर आया वो काफ़ी शानदार है। हम पावर सेक्टर को रिफॉर्म ला रहे हैं, पावर सेक्टर में हम बहुत सारी योजनाएं ला रहे हैं, बहुत सारी सब्सिडी प्रोवाइड कर रहे हैं, बहुत सारी पॉलिसीज में बदलाव किया है जिससे आने वाले समय लोग ज़्यादा से ज़्यादा ग्रीन एनर्जी में निवेश शुरू करें और साथ में थर्मल पावर प्लांट की कैपेसिटी को भी बढ़ाया जा रहा है। तो ये सारी बातें साबित कर रही है कि आने वाले समय में इस सेक्टर में एक शानदार तेज़ी की संभावना बनेगी। साथ में जो कोल का प्रोडक्शन है वो भी तेज़ी से बढ़ रहा है। कोल इंपोर्ट किया जा रहा है, देखो three thirty five point three million tons coal है जो अप्रैल से अक्टूबर के दौरान देखे तो यहाँ पे इंपोर्ट किया गया। इसका मतलब जिस तरह से इलेक्ट्रिसिटी का कंजम्पशन बढ़ा उस हिसाब से कोल को भी इंपोर्ट किया है। तो ये बहुत बड़ी बात है और इसका मतलब ये है कि आने वाले समय में इस सेक्टर में शानदार संभावना पॉजिटिव बन रही है। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर यहाँ पे ज़बरदस्त पैसा कमा सकते हैं। tata power आने वाले समय ईवी सेगमेंट में बहुत तेज़ी से आगे बढ़ने वाली है। काफ़ी ज़्यादा बिजनेस टाइप कर लिया उन्होंने अलग अलग कंपनियों के साथ में। इसके अलावा बहुत सारे विंड और सोलर प्रोजेक्ट कंपनी लगाने जा रही है। यहाँ पे इसका बिजनेस तेज़ी से बढ़ रहा है। रिवेन्यू 2019 में जहाँ पे 29,881 करोड़ के आसपास था, जो 2023 में बढ़ के 55,109 करोड़ तक पहुँच गया। प्रॉफिट की बात, प्रॉफिट में गिरावट हुई है 2019 में जहाँ पे 1329 करोड़ के आसपास था, तो 2023 में गिर के 610 करोड़ तक आया। तो प्रॉफिट जरूर कंपनी का कम हुआ है, लेकिन जो सबसे बड़ा यहाँ पे प्लस पॉइंट है वो है इसका ईपीएस जो ज़बरदस्त वृद्धि बता रहा है। 2021 में मात्र जहाँ पे three point one seven rupees था, वो 2023 तक बढ़ के ten point four three rupees तक आ गया है। तो ज़बरदस्त ईपीएस में वृद्धि हुई है। इसके अलावा आरओई में सुधार है फाइव पॉइंट फोर वन दो हज़ार इक्कीस में, जो देख सकते हो कि 2023 में इलेवन पॉइंट फाइव करोड़ तक पहुंच गया है। तो आरओई में भी सुधार हो चुका है। डेट टू इक्विटी रेशियो इसका नीचे आया है। देख सकते हो कि 2019 में जहाँ पे यहाँ पे करीब 2.68 करोड़ के आसपास था, जो 2023 में 1.7 करोड़ के आसपास है। तो ये अच्छी बात है कि डेट टू इक्विटी रेशियो भी नीचे आ रहा है और इसकी रेटिंग में भी काफ़ी अच्छा सुधार हुआ। मास्टर रेटिंग फाइव स्टार में से टू स्टार की रेटिंग है, जो काफ़ी कम जरूर है, लेकिन ईपीएस सिस्टम फाइव स्टार में से थ्री स्टार की रेटिंग है। और बायर डिमांड के मामले में तो देखें तो फाइव स्टार में से फाइव स्टार की रेटिंग निकल के आई, जो बहुत ही ज़बरदस्त है। प्राइस स्टैंड इसकी मजबूत है, फाइव स्टार में से थ्री स्टार की रेटिंग है। और ग्रुप रैंक के मामले में फाइव स्टार में से फोर स्टार की रेटिंग है। ओवरऑल इसकी रेटिंग बहुत अच्छी है। एक बार इसके पिवट लेवल को चेक लेते हैं, निकट में क्या प्राइस आ सकते हैं भविष्य में। तो गिरावट हो जाती है तो टू हंड्रेड एटी एट का फर्स्ट सपोर्ट है, ये टूटेगा तो स्टॉक टू हंड्रेड फिफ्टी तक चला जाएगा और एक दो सौ बावन पे नहीं रुका तो फिर टू हंड्रेड ट्वेंटी एट तक आने की संभावना। तो बड़ी गिरावट शुरू हो जाती है बाजार में, प्रॉफिट बुकिंग आ होती है तो फिर दो सौ अट्ठाईस तक आ सकता है। पॉजिटिव माहौल बना तो थ्री हंड्रेड फोर्टी सेवन का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, इसको पार करते स्टॉक थ्री हंड्रेड सेवेंटी वन तक जाएगा और एक बार इसको थ्री हंड्रेड सेवेंटी को पार किया तो फिर फोर हंड्रेड सिक्स तक जाने की संभावना है, चार सौ को टच कर सकता है। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए अच्छा मौका है। इस स्टॉक को कम से कम आप दीजिए पाँच साल, यह आराम से आपको वन थाउजेंड का टारगेट दिखा सकता है, इसके अंदर वो संभावना है। तो बिल्कुल दाव लगाए, आने वाले समय आपको tata power मालामाल कर देगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर बड़े ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जो कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.